इस वीडियो में आप supertet 2019 जो कि उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए आयोजित कराई गई थी, उस पेपर का हल देखने जा रहे हैं। सुपरटेट की परीक्षा में बाल मनोविज्ञान यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट, सीडीपी और शिक्षण कौशल को मिलाकर के कुल 10-10 अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी कि एक-एक अंक का ये प्रश्न होगा, यानी कि कुल 20 अंक के प्रश्न आपके सीडीपी, पेडागॉजी और शिक्षण कौशल से पूछे जाते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, गैग्ने के अधिगम सोपान का सही क्रम है। दोस्तों, गैग्ने एक मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने अधिगम यानी सीखने के लिए कुल 8 स्टेप्स बताए थे, जिसमें से 3 स्टेप्स आपको इस प्रश्न में दिए गए हैं और उनका सही क्रम पूछा जा रहा है। इनके द्वारा प्रतिपादित सभी 8 स्टेप्स आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसमें नीचे से लेकर के आप जब ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए छठा, सातवां और आठवां संप्रत्यय अधिगम, सिद्धांत या नियम अधिगम और समस्या समाधान अधिगम, यही आपके उत्तर के रूप में दिया गया है। ऑप्शन नंबर आप 3 देख सकते हैं, संप्रत्यय अधिगम, नियम अधिगम, समस्या समाधान, ये सही क्रम होगा। ऑप्शन नंबर 3 पहले का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, सृजनात्मक समस्या समाधान की वह अवस्था जिसमें व्यक्ति समस्या पर ध्यान नहीं देता है। दोस्तों यहाँ पर 4 ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है अनुवादन, अनुवादन मीन्स ट्रांसलेशन। जब भी कोई समस्या आपके सामने आएगी तो सृजनात्मक तरीके से उसका हल निकालने के लिए अगर आप उस पर्टिकुलर समस्या के लैंग्वेज को नहीं समझ पा रहे हैं तो आप उसका अनुवाद करते हैं, ट्रांसलेट करते हैं अपने मदर टंग में, तो ये होता है। ये पहला ऑप्शन सही है। दूसरा है प्रदीप्ति। प्रदीप्ति का मतलब ये होता है कि जब भी आप एक्टिव रूप से किसी समस्या के बारे में सोचते हैं तो अचानक से आपके मन में कोई आइडिया क्लिक करता है तो उसको बोलते हैं प्रदीप्ति, ठीक है। यानी कि सृजनात्मक समस्या समाधान में प्रदीप्ति भी एक ऑप्शन होता है। तीसरा ऑप्शन है उद्भवन। उद्भवन का अंग्रेजी में जब आप देखेंगे तो ये होता है इनक्यूबेशन। इनक्यूबेशन का मतलब ये होता है कि जब भी आप किसी समस्या के बारे में सोच रहे हैं और आपको उसका हल नहीं मिल रहा है तो आप क्या करते हैं कि उस समस्या को छोड़ करके हट जाते हैं कुछ समय के लिए। जैसे आप समझिए, आप मैथ का कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, जब आपको सॉल्व सॉल्यूशन नहीं आता है तो आप उसको रख करके कुछ समय के लिए सो जाते हैं या उस प्रॉब्लम से हट जाते हैं, यानी कि उस प्रॉब्लम के बारे में आप उस समय कुछ नहीं सोच रहे हैं। अचेतन रूप से आपके मन में तो जरूर रहता है, लेकिन चेतन रूप से आप उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा वह सही उत्तर होगा, क्योंकि प्रश्न में आपसे पूछा है कि सृजनात्मक समस्या समाधान में वह अवस्था जिसमें व्यक्ति समस्या पर ध्यान नहीं देता है। उद्भवन यानी इनक्यूबेशन ही ऐसा पीरियड है जिसमें अभ्यर्थी या फिर छात्र उस समस्या को छोड़ करके हट जाता है वहां से, या फिर उसको निगलेक्ट कर देता है, उसके बारे में नहीं सोचता है। तो दूसरे का ऑप्शन नंबर 3 उद्भवन सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। राष्ट्रीय अस्थि विकलांग संस्थान स्थित है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर 3 कोलकाता में। राष्ट्रीय अस्थि विकलांग संस्थान कोलकाता में स्थित है।
आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सीडीपी और शिक्षण कौशल के पार्ट को कवर करेंगे, क्योंकि 20 अंक के प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं और पूरे तर्क पूर्ण तरीके से मैं उत्तर देने की कोशिश करूंगा। और अगर पूरे क्वेश्चंस 150 प्रश्नों को मैं इसमें कवर करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और मेरा उद्देश्य है आपको पूरे तर्क के साथ उत्तर देना, क्योंकि आप आंसर की से भी केवल उत्तर देख सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो सुपर टेट के अन्य सब्जेक्ट्स के पेपर का हल देखने के लिए इस वीडियो के कंप्लीट होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण के संदर्भ में सही नहीं है। पहला ऑप्शन दिया गया है, आपसे प्रश्न में नहीं पूछा है कि कौन सा शिक्षक शिक्षण के संदर्भ में सही नहीं है। पहला है, शिक्षण एक अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया है, यानी कि कई मनोवैज्ञानिकों ने बोला था कि शिक्षण जो है वह आपके आंतरिक शक्तियों का ही बाहर निकालने का निरूपण है। तो यानी कि ये ऑप्शन सही है, अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया होती है शिक्षण, ठीक है। अगला है, शिक्षण एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, ये भी ऑप्शन सही है क्योंकि तीन मुखी प्रक्रिया बताया गया है। पहला है पाठ्यक्रम, दूसरा शिक्षक और तीसरा शिक्षार्थी, ठीक है, तो यानी दूसरा ऑप्शन भी सही हो गया। तीसरा है, शिक्षण एक प्रभाव निर्देशित प्रक्रिया है। प्रभाव निर्देशित प्रक्रिया बिल्कुल है, क्योंकि अध्यापक जो है वह पूरी तरीके से अपना प्रभाव छोड़ता है शिक्षार्थियों पर, यानी अभ्यर्थियों पर, तो ये भी ऑप्शन सही है। चौथा है, शिक्षण केवल कक्षा तक सीमित रहने वाली प्रक्रिया है, जो कि ऑप्शन गलत है, क्योंकि शिक्षण सिर्फ कक्षा तक ही सीमित नहीं है। कक्षा में जो हम लोग शिक्षा लेते हैं वह औपचारिक शिक्षा बोला जाता है, और कक्षा के बाहर जो हम लोग कहीं से भी कुछ भी शिक्षा ले लेते हैं वह होता है अनौपचारिक शिक्षा। तो शिक्षा जो है वह जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। सिर्फ आपके क्लास में जो शिक्षा दी जा रही है औपचारिक शिक्षा, वहीं तक शिक्षण प्रक्रिया सीमित नहीं होती है। तो 134 का ऑप्शन नंबर 4 सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्राथमिक विद्यालयों में मिड डे मील कार्यक्रम प्रारंभ करने का प्रमुख कारण है। दोस्तों, इसका प्रमुख कारण जो था वह नामांकन संख्या बढ़ाना था, क्योंकि प्राथमिक विद्यालय में एडमिशन्स बहुत कम होते थे और इसी को देखते हुए मिड डे मील योजना शुरू की गई थी ताकि जो एडमिशन्स हैं उनकी संख्या को बढ़ाया जा सके। क्योंकि आप देखेंगे सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में जो वंचित छात्र होते हैं, जो गरीब तबके से आते हैं, वहीं ज़्यादा एडमिशन लेते हैं, तो उनके माँ बाप कहीं ना कहीं ये सोचते थे कि रोजी रोटी पर उनकी बनी होती थी। तो अब मिड डे मील कार्यक्रम शुरू करने से उनमें ये हो गई कि कम से कम बच्चे को एक वक्त का खाना, पौष्टिक आहार जरूर मिलेगा। और इसी को देखते हुए अभिभावक भी अब अपने बच्चों का नाम विद्यालयों में लिखाने लगे। तो इसका मुख्य उद्देश्य यही था कि नामांकन की संख्या बढ़ाने के लिए। 135 का ऑप्शन नंबर 3 नामांकन संख्या बढ़ाना सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? आपके मन में उत्तर क्लिक कर रहा होगा पावलोव, जो कि ऑप्शन गलत है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू थार्नडाइक। अब एक बार क्लियर कर लेते हैं दोस्तों, थार्नडाइक ने जो नियम दिया था वह यह बताया था कि जब भी कोई उद्दीपक होगा यानी स्टिमुलस होगा तो उसको देख करके कोई ना कोई अनुक्रिया यानी रिस्पॉन्स जरूर होता है। अब जो रिस्पॉन्स यानी जो अनुक्रिया, जो रिएक्शन सही उसके अनुरूप बैठ जाता है उस उद्दीपन के, उसी से मनुष्य कुछ ना कुछ सीखता है जिसे हम लोग अधिगम बोलते हैं। ये सिद्धांत दिया था थार्नडाइक ने। अब आप कहेंगे कि पावलोव क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि एस आर बॉन्डिंग के बारे में पावलोव ने भी बात की थी, लेकिन यहाँ पर प्रतिपादन की बात हो रही है जो कि थार्नडाइक ने ही सबसे पहले प्रतिपादन किया था उद्दीपन अनुक्रिया का। पावलोव ने सिर्फ ये बताया था कि बार-बार प्रयास से एक कृत्रिम यानी कि जो बनाया गया है उस उद्दीपन का संबंध अनुक्रिया से किया जा सकता है। अब उनका जो प्रयोग था कुत्ते पर, उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि पहले खाना लाया जाता था, उसके बाद से कुत्ते के मुंह में लार आ जाती थी, उसके बाद से यही क्रिया बार-बार दोहराया गया और खाना देने से ठीक पहले एक घंटी बजाई जाती थी, उसके बाद से खाना लाया जाता था। तो ये प्रक्रिया बार-बार दोहराने से ये अनुभव हुआ कुत्ते को कि घंटी बजने के बाद खाना जरूर मिलेगा, यानी कि कुछ प्रयास के बाद से सिर्फ घंटी बजाने से ही कुत्ते के मुंह में लार टपकने लगती थी। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो उद्दीपन था, उद्दीपन कुत्ते के मुंह में जो लार आ रहा है वह अनुक्रिया है, ठीक है, रिस्पॉन्स है। और उद्दीपक क्या है, उद्दीपन खाना था, क्योंकि खाने को ही देख के, उद्दीपन को ही देख के रिस्पॉन्स हो रहा है, यानी उसके मुंह में लार उत्पन्न हो रहा है। लेकिन घंटी बजाना एक कृत्रिम उद्दीपन था, एक्चुअल उद्दीपन या फिर नेचुरल उद्दीपन जो था वह खाना ही था, क्योंकि खाने से देख के उसके मुंह में लार आ रहा था। लेकिन बार-बार प्रयास करने की वजह से सिर्फ घंटी बजाने से ही उसके मुंह में लार आने लगा। यानी कि आप देख रहे हैं कि नेचुरल स्टिमुलस यानी नेचुरल उद्दीपन को छोड़ करके एक कृत्रिम उद्दीपन जो सिर्फ घंटी बजाने से हो रही है उसका संबंध अनुक्रिया से हो जा रहा है। तो यह सिद्धांत पावलोव ने दिया था कि कृत्रिम उद्दीपन का संबंध अनुक्रिया से होने से एक अनुबंधन यानी कि शास्त्रीय अनुबंधन, इसी वजह से इनके सिद्धांत को कहा जाता है कि एक बॉन्डिंग बन गई, एसआर बॉन्डिंग बन गई। जबकि थार्नडाइक ने यह सिद्धांत दिया था कि कुछ भी अगर उद्दीपन होता है तो उसके संबंध में एक अनुक्रिया जरूर होती है। तो इसका सही उत्तर होगा वह होगा थार्नडाइक होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, पढ़ने और लिखने की अक्षमता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डिसलेक्सिया, ऑप्शन नंबर टू। अगला प्रश्न है, किसने कहा नवाचार एक ऐसा विचार है जिसमें व्यक्ति नवीनता का अनुभव करता है? दोस्तों शिक्षा में नवाचार का मतलब ये होता है कि नई-नई तकनीकों के माध्यम से शिक्षा प्रोवाइड की जाए, ठीक है। यहाँ पर जो ये कथन है नवाचार का, यह ई एम रोजर्स का है, यानी कि 138 का option number two E M Rogers इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। भारतीय शिक्षा के इतिहास में सर्वप्रथम किस समिति ने अपव्यय एवं अवरोधन पर विचार किया?
सबसे पहले समझ लेते हैं कि अपव्यय और अवरोधन कहते किसे हैं। तो अपव्यय का मतलब ये होता है कि प्राथमिक कक्षा में, यानी कक्षा एक से लेकर के पाँच तक बिना अपना प्राथमिक शिक्षा कंप्लीट किए यदि कोई छात्र बीच में ही पढ़ाई छोड़ देता है तो उसको बोलते हैं अपव्यय, ठीक है। और अवरोधन ये होता है कि एक वर्ष से ज़्यादा यदि कोई छात्र किसी एक ही कक्षा में रुक जाता है फेल होने की वजह से या फिर किन्हीं भी कारणों की वजह से, तो उसको बोलते हैं अवरोधन, ठीक है। तो प्रश्न में आपसे ये पूछा था कि भारतीय शिक्षा के इतिहास में सर्वप्रथम किस समिति ने अपव्यय एवं अवरोधन पर विचार किया, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन हार्टांग समिति, इसका सही उत्तर होगा एक सौ उनतालीस का ऑप्शन नंबर वन। अगला प्रश्न है, परम शून्य स्थिति होती है। सबसे पहले जान लेते हैं परम शून्य किसे कहते हैं। तो जब भी कोई भौतिक राशि होती है, जैसे मान लीजिए कि अगर दूरी को नापना हो तो उसमें जीरो का कॉन्सेप्ट आ सकता है, यानी कि कोई भी दूरी नहीं है, यानी कि जीरो है वहाँ पर, ठीक है। जैसे कोई भी आप डिस्टेंस नाप रहे हैं और उसका जीरो मीटर है तो आप उसको मानेंगे कि वह जीरो हो सकता है क्योंकि वह दूरी है, भौतिक राशि है। लेकिन जब हम बात करते हैं शिक्षा में तो परम शून्य बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि मान लीजिए कि अधिगम कोई छात्र कर रहा है, कोई चीज़ सीख रहा है और जब उसकी परीक्षा ली जाती है तो उसमें उसके जीरो अंक आते हैं, तो लेकिन आप वहाँ पर वो नहीं कहेंगे कि उसका अधिगम जीरो है। हो सकता है कि वह उस प्रश्न को हल नहीं कर पाया हो, लेकिन उसने कुछ ना कुछ अधिगम जरूर किया होगा। यानी अधिगम जो है वह कभी भी जीरो को नहीं प्राप्त कर सकता, यानी परम शून्य तक नहीं जा सकता। परम शून्य का यही मतलब होता है कि वह राशि जो जीरो तक चली जाए, बिल्कुल जीरो हो जाए, उसको परम शून्य स्थिति बोलते हैं, ठीक है। अब आप देखिए, ये जो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं यह मापन के ही स्केल होते हैं। पहला है नामित स्केल। नामित स्केल का मतलब ये होता है कि देखिए, अगर कोई कक्षा है, कक्षा में आप देखेंगे कि कोई स्कूल है, उसमें कला वर्ग और विज्ञान संवर्ग के बालक अलग-अलग होते हैं। तो किसी प्रॉपर्टी के आधार पर जब हम बालकों को बांटते हैं, छात्रों को बांटते हैं, तो वह होता है नामित स्केल। जैसे कि आपने बांट दिया, जैसे कि छात्र और छात्रा अलग-अलग बांट दिया, तो ये एक प्रॉपर्टी थी जिसके आधार पर आपने बांटा, तो इसको बोलते हैं नामित स्केल। दूसरा होता है, दूसरा है अंतरित स्केल। अंतरित का मतलब क्या होता है कि जब भी आप देखे होंगे कि 10-10 के गैप करके एक वर्ग अंतराल बनाया जाता है। जैसे कि अगर हम लोग बोलें कि 60 से 70% के बीच में अंक पाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या 5 है, उसी प्रकार से बोले कि 71 से 80% के बीच में अंक पाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या 10 है। इसी प्रकार से आप 10-10 का गैप करके जो अंतरित बनाते हैं उसी को बोलते हैं अंतरित स्केल, ठीक है। इसमें भी परम शून्य का कॉन्सेप्ट नहीं हो सकता, नामित स्केल में भी नहीं हो सकता, क्योंकि नामित स्केल आप देख रहे थे कि किसी प्रॉपर्टी के आधार पर हम लोग विभाजित कर रहे थे। तीसरा है क्रमित स्केल। क्रमित स्केल मीन्स क्या होता है, किसी भी कक्षा में जब हम क्रम डिसाइड करते हैं कि यह बंदा फर्स्ट आया है, ये सेकंड आया, ये थर्ड आया, यानी कि एक क्रम निर्धारित कर रहे हैं, तो उसको बोलते हैं क्रमित स्केल। इसमें भी जीरो का शून्य नहीं होता, कॉन्सेप्ट नहीं होता परम शून्य का। अगला है आनुपातिक स्केल। आनुपातिक स्केल का मतलब ये होता है कि कोई भी ऐसी वैल्यू जो किसी दूसरे से किसी अनुपात में हो। जैसे मैं बोलूं कि अगर 10 कोई अंक है वह 20 से किस अनुपात में है, तो एक अनुपात दो है, यानी कि 10 जो है वह 20 का आधा है, या फिर ये कह लें कि 20 जो है वह 10 का दुगना है। तो यहाँ पर परम शून्य का कॉन्सेप्ट आता है, क्योंकि आप किसी दो चीज़ों के बीच में अनुपात तभी निकाल सकते हैं जब वह न्यूमेरिक वैल्यू हो, ठीक है। तो यहाँ पर परम शून्य का कॉन्सेप्ट आता है, यानी 140 का ऑप्शन नंबर 4 आनुपातिक स्केल सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पाठ प्रस्तावना कौशल का मुख्य संघटक क्या है? देखिए, पाठ प्रस्तावना कौशल का इसलिए यूज किया जाता है कि छात्र पहले से कितना जानते हैं, यानी कि पूर्व ज्ञान से जो हम लोग ज्ञान देने जा रहे हैं उसको जोड़ना ही पाठ प्रस्तावना कौशल कहलाता है। यानी कि मुख्य घटक क्या हो जाएगा? पहला पूर्व ज्ञान, 141 का पूर्व ज्ञान, ऑप्शन 1 सही उत्तर होगा। 142वां प्रश्न था, एनसीईआरटी द्वारा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा कब प्रस्तुत की गई? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 2005 में। अगला प्रश्न है, शैक्षिक प्रशासन उपयुक्त विद्यार्थियों को उपयुक्त शिक्षकों द्वारा समुचित शिक्षा प्राप्त करने योग्य बनाता है, जिससे वे उपलब्ध अधिक साधनों का प्रयोग करके अपने प्रशिक्षण से सर्वोत्तम को प्राप्त करने में समर्थ हो सकें। यह परिभाषा दी गई है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर 3 वेलफेयर ग्राह्य द्वारा। अगला प्रश्न है, भारतीय पुनर्वास परिषद की स्थापना किस उद्देश्य के लिए हुई है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 दिव्यांगजन की शिक्षा। अब इसको क्लियर कर लेते हैं थोड़ा सा और ज़्यादा। स्क्रीन पर आप उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा आयोजित यूपी टेट परीक्षा का ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जिसमें एलिजिबिलिटी के बारे में चर्चा की रही है, होती है, देखते देख रहे हैं। यहाँ पर देखिए, पहले वाले में तीसरी लाइन में लिखा है भारतीय पुनर्वास परिषद आरसीआई द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से शिक्षा शास्त्र, और ब्रैकेट में लिखा है विशेष शिक्षा। विशेष शिक्षा का मतलब ये होता है कि स्पेशल एजुकेशन के साथ बीएड, यानी कि स्पेशल एजुकेशन ऐसे बोलते हैं जो कि शारीरिक रूप से अक्षम है या फिर सक्षम नहीं है, उनको पढ़ाने के लिए जो स्पेशल बीएड होता है उसको कौन मान्यता देता है? वो देता है भारतीय पुनर्वास परिषद। और यही आपसे प्रश्न में पूछा था, तो यह किसके लिए होता है? दिव्यांगजन की शिक्षा से ये संबंधित है।
अगला प्रश्न है, विकासात्मक दिशा का नियम सम्मिलित करता है। पहला है मस्तक का धोमुखी नियम और दूसरा निकट से दूर का नियम। ये दोनों ऑप्शन सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री, वन और टू दोनों सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, मार्गरेट मीड के अनुसार वैयक्तिक भिन्नताओं के सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक क्या हैं? तो जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि वैयक्तिक भिन्नता मीन्स एक व्यक्ति दूसरे से किस प्रकार से भिन्न है, इसको सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण सांस्कृतिक कारक बताया है मार्गरेट मीड ने, यानी कि 146 का ऑप्शन नंबर चार सांस्कृतिक इसका सही उत्तर होगा। एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न है, ब्रेल लिपि के जनक हैं, तो इसका सही उत्तर होगा लुइस ब्रेल ने ब्रेल लिपि की खोज की थी। इसमें क्या होता है, जो दृष्टिबाधित होते हैं यानी कि जो देख नहीं सकते उनको कुछ उभरी हुई आकृतियों से पढ़ने में हेल्प करने के लिए ब्रेल लिपि का आविष्कार किया गया था और इसको किया था लुइस ब्रेल ने, यानी कि एक सौ सैंतालीस का ऑप्शन नंबर टू लुई ब्रेल इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया था? प्राचीन अनुबंधन कह लीजिए या फिर शास्त्रीय अनुबंधन कह लीजिए, ये प्रश्न इसका सही उत्तर हो जाएगा पावलाव। पावलाव ने ही शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया था। इसके पहले वाले प्रश्न में हम लोग चर्चा कर चुके थे थार्नडाइक और पावलाव वाले में, तो 148 का ऑप्शन नंबर थ्री पावलाव इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हेरिडिटरी जीनियस नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू गाल्टन के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक बालक के विकास को प्रभावित करता है? पहला है अंतःस्रावी ग्रंथियां, इसी से आपके हार्मोन्स निकलते हैं, तो निश्चित तौर पर हार्मोन्स कंट्रोल करते हैं आपकी बॉडी में हो रहे ग्रोथ को, चाहे वह पॉजिटिव हो या फिर निगेटिव हो। दूसरा है पौष्टिक भोजन, यह भी आपके विकास में पूरी तरीके से प्रभावित करता है आपके विकास को। अगर आप पौष्टिक भोजन नहीं लेंगे तो आपका शरीर कुपोषित हो जाएगा, ठीक है, तो यह भी प्रभावित करता है। तीसरा है रोग तथा चोट, अगर आपका शरीर हमेशा रोगग्रस्त रहता है तो आपका विकास इससे भी प्रभावित होगा, यानी कि आप देखेंगे कि ऊपर के तीनों ऑप्शन विकास को प्रभावित कर रहे हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर चार उपयुक्त सभी इसका सही उत्तर होगा, 150 का ऑप्शन नंबर चार। दोस्तों सुपरटेट 2019 के अन्य सब्जेक्ट्स के पेपर के हल को देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करें। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।